सो हे गाइस आज हम एक्सप्लेन करने वाले हैं मूवी Gray Man को, जो कि इसी वीक नेटफ्लिक्स पर रिलीज हुई एक बहुत ही अच्छी एक्शन थ्रिलर मूवी है। इस हॉलीवुड मूवी में हमें साउथ के सुपरस्टार धनुष भी देखने को मिल जाएँगे और धनुष ने इस मूवी में क्या ज़बरदस्त फाइट की है, देखकर मज़ा ही आ जाता है। So guys without wasting your time let's begin the explanation movie के स्टार्टिंग में हम सिक्स नाम के एक आदमी को जेल में देखते हैं। उसे एक मर्डर के इल्ज़ाम में जेल हुई थी। जेल में उससे मिलने डोनाल्ड फिट्जरॉय नाम का एक आदमी आता है, जो कि सीआई के लिए काम करते थे। वो कहते हैं कि अगर तुम हमारे लिए काम करोगे तो मैं तुम्हारी सजा कम करवा के तुम्हें यहाँ से निकलवा सकता हूँ। सिक्स कहता है, और मुझे काम क्या करना होगा? तो वो बताते हैं कि तुम सीआईए के लिए काम करोगे और हम तुम्हें टेररिस्ट को मारने की ट्रेनिंग देंगे और तुम्हें सिएरा प्रोग्राम का हिस्सा बनाएँगे, जहाँ तुम एक Gray Man की तरह रहोगे। नेक्स्ट सीन में हमें कुछ सालों के बाद बैंकॉक का सीन दिखाया जाता है, जहाँ सिक्स एक क्लब में बैठा था, तभी वहाँ एजेंट मिरिंडा आती है, जो कि उसकी ही टीम मेंबर थी। वो उसे एक टॉय गन देती है, जिसे लेकर सिक्स एक रूम के पास जाता है और उस गन से रूम के डोर को ओपन करता है और अंदर जाकर एक बड़ी सी गन को निकालकर उसे असेंबल करने लगता है। इधर दूसरी तरफ़ से सीआई के हेडक्वार्टर से सेंटर चीफ डेनी कारमाइकल उसे किसी को मारने के लिए गाइड कर रहे थे। वो कहते हैं कि डैनी कार देश के कुछ ऐसे इंफॉर्मेशन को बेच रहा है जिससे देश के सिक्योरिटी को खतरा हो सकता है, इसीलिए हमें उसे किसी भी हाल में खत्म करना होगा। उस बिल्डिंग के हर फ्लोर के बीच में का हिस्सा मज़बूत ट्रांसपेरेंट शीशे से बना था। सिक्स अपने बंदूक से शीशे के ऊपर खड़े डाइनिंग कार पर निशाना लगाता है, लेकिन तभी वहाँ शीशे के फ्लोर के ऊपर एक बच्चा आ जाता है। सिक्स अपनी बंदूक पीछे कर लेता है, जिसके बाद उसका सीनियर डेनी, जो उसे सीआई ऑफ़िस से कमांड दे रहा था, वो उसे कहता है कि इससे अच्छा मौका नहीं मिलेगा, तुम बच्चे के बारे में ना सोचते हुए उसे शूट कर दो। सिक्स अगेन अपनी गन उठाता है और एक बार फिर से अपनी गन पीछे करके उनसे कहता है कि गन अटक गई है। फिर सिक्स वहाँ से बाहर निकलकर फायर अलार्म बजा देता है, जिससे सारे लोगों के साथ साथ डैनिंग कार भी वहाँ से अपने आदमियों के साथ जाने लगते हैं। लेकिन सिक्स बड़े ही आराम से जाता है और डैनिंग कार के सारे आदमियों को मारने के बाद खुद डैनिंग कार से लड़ने लगता है। डैनिंग कार भी कुछ कम नहीं था, वो दोनों बहुत ही बहादुरी से लड़ते हैं। And at the end Six उसे चाकू से मारकर घायल कर देता है, लेकिन वो मरते मरते उसे बताता है कि मैं भी सिएरा के लिए काम करता था और मैं सिएरा फोर था, लेकिन डेनी कारमाइकल बहुत बड़ा कमीना है, वो हम सबको मार देगा। और फिर वो उसे एक लॉकेट देता है और मर जाता है। तभी वहाँ मिरिंडा आती है तो सिक्स उस लॉकेट को छुपा लेता है और फिर डेनी के कुछ आदमी आकर डैनिंग कार के पॉकेट से कुछ चीज़ें तलाश करने लगते हैं। दरअसल वो लोग उस लॉकेट के तलाश में थे। फिर डैनी सिक्स को कॉल करके पूछता है कि क्या तुम्हें वहाँ कुछ ऐसा मिला जो कि तुम्हें लगता है वो मेरे पास होना चाहिए, लेकिन सिक्स उसे कुछ भी नहीं बताता और फ़ोन काट देता है। सिक्स वहाँ से एक गेम सेंटर में जाकर उस लॉकेट से एक चिप को निकालता है और फिर उसके अंदर मौजूद डेटा को एक्सेस करने की कोशिश करता है, लेकिन वो चिप इनक्रिप्टेड थी, जिस वजह से वो उसके डेटा को देख नहीं पाता। फिर वो उस चिप को कहीं पोस्ट कर देता है।
नेक्स्ट सीन में हम सिक्स को फिट्ज से बात करते हुए देखते हैं। ये वही सीआईए एजेंट था जिसने सिक्स को सिएरा प्रोग्राम का हिस्सा बनाया था, लेकिन अब वो रिटायर्ड हो चुके थे। सिक्स उसे बताता है कि डेनी गद्दारी कर सकता है क्योंकि उसने सिएरा फोर को मरवा दिया है, लेकिन उसने मरने से पहले कुछ ऐसी चीज मुझे दे दी जिसके पीछे वो लोग पड़े थे, और अब जब वो चीज मेरे पास है तो वो लोग मेरे पीछे पड़े हैं। फिट्ज उससे कहते हैं कि ठीक है, मैं तुम्हें वहां से निकालने के लिए लोकल एक्सट्रैक्शन टीम भेजता हूँ। नेक्स्ट सीन में हम डेनी और सूजन को देखते हैं। डेनी लोलॉयड को फोन करता है जो कि एक बहुत ही बेरहम प्राइवेट एजेंट था। सूजन लोलॉयड को ये काम देने से डैनी को मना करती है, लेकिन डैनी उसे सिक्स को ढूंढकर उसे वो लॉकेट लाने को कहता है और साथ ही वो उसकी हेल्प करने सूजन को भी भेज देता है। लॉलॉयड कहता है, यार सूजन को भेजने से तो अच्छा ये है कि तुम मेरे पिछवाड़े में सरिया घुसा दो। सूजन कहती है, कमीने तुम्हारी ये इच्छा मैं खुद आके पूरी करूंगी। फिर लॉलॉयड फिट्जरॉय के भतीजी को किडनैप कर लेता है और अब आता है इस मूवी का सबसे बेस्ट सीन, जहां सिक्स कोई लग्जरी पॉश कार को छोड़कर एक ऑटो से एयरपोर्ट पर पहुंचता है। अब हम फिट्जरॉय को देखते हैं जहां वो अपने एक दोस्त के फ्यूनरल में जा रहा था। तभी लॉलॉयड वहां पहुंच जाता है और उसे सिक्स के बारे में पूछता है। वो उसे कुछ नहीं बताता तो वो उसकी भतीजी की फोटो उसे दिखाता है और फिर लॉलॉयड फिट्जरॉय को भी किडनैप कर लेता है, जिसके बाद फिट्जरॉय अपने एक्सट्रैक्शन टीम को कॉल करके सिक्स को मारने को कहते हैं, लेकिन जैसे ही वो लोग उसे मारने जाते हैं सिक्स उन पर ही हमला कर देता है। लड़ाई के दौरान प्लेन में एक होल हो जाता है और सिक्स मार मार कर प्लेन से सबको गिरा देता है। कुछ लोग तो प्लेन के इंजन से कटकर मर जाते हैं एंड एट द एंड पूरी प्लेन क्रैश होने वाली थी तो सिक्स एक पैरासूट को लेकर कूदने का सोचता है, लेकिन पैरासूट उसके हाथ से छूट जाता है। फिर उसे बिना पैरासूट के ही कूदना पड़ता है, जिसके बाद वो हवा में ही एक दूसरे आदमी के पैरासूट को छीनने की कोशिश करता है और फिर उसे मारकर उसका पैरासूट छीन लेता है। पैरासूट से उतरने के बाद सिक्स फिट्जरॉय को फोन करता है और पूछता है, तुमने ऐसा क्यों किया? जिस पर वो कहते हैं कि वो लोग मुझे फंसा रहे हैं, उनके पास मेरी भतीजी है। फिर लॉलॉयड सिक्स को ढूंढने के लिए बहुत से लोकल गुंडों की टीम को भेजता है और खुद भी उसकी तलाश में बर्लिन निकल जाता है। अब हमें यहाँ पर दो साल पहले का सीन दिखाया जाता है, जब फिट्जरॉय अपने काम से कहीं जाने वाले थे तो उसने अपनी भतीजी की सुरक्षा के लिए सिक्स को उसके साथ रहने को कहा था। उसके भतीजी के दिल में पीस मेकर लगा था और वो फिट्जरॉय की कमजोरी थी, जिस वजह से फिट्जरॉय के दुश्मन उसकी भतीजी को मारकर अपना बदला लेना चाहते थे। लेकिन सिक्स उसकी हिफाजत बहुत ही अच्छे और एकदम नॉर्मल तरीके से करता है, जिसके बाद से फिट्ज की भतीजी क्लैरी और सिक्स के बीच बहुत ही अच्छी दोस्ती हो गई थी। और तो और फिट्ज और सिक्स की जोड़ी बिल्कुल बाप बेटे की जैसी थी। अब सीन शिफ्ट होता है वापस से प्रेजेंट में और हमें वीना का सीन दिखाया जाता है, जहां सिक्स एक लॉकर में जाकर अपना कुछ सामान लेता है और एक डुप्लीकेट पासपोर्ट बनाने वाले के पास जाता है, लेकिन वो कमीना सिक्स की फोटो खींचने के बहाने उसे एक कुएं में गिराकर वहीं कैद कर देता है और उसे बताता है कि तुम्हारे ऊपर पाँच करोड़ का इनाम है।
और फिर वो पासपोर्ट मेकर लॉलॉयड को इन्फॉर्म कर देता है। लॉलॉयड अपने प्लेन को वहीं लैंड कराने को बोलता है, क्योंकि वो उसी देश के ऊपर से उड़ रहे थे। लेकिन पायलट के पास लैंड कराने की परमिशन नहीं थी तो वो एक पायलट को गोली मारकर कहता है, इमरजेंसी हो गई है, जल्दी लैंड करवाओ। और फिर वो पायलट मेडे मेडे करके वो प्लेन को लैंड करवाते हैं। अब हमें बर्लिन का सीआईए ऑफ़िस दिखाया जाता है, जहां डेनी कारमाइकल एजेंट मिरिंडा से पूछताछ कर रहा था, क्योंकि उसे लग रहा था कि वो सिक्स के साथ मिली है और उसने ही उसे भगाने में उसकी मदद की है, इसीलिए वो उसे सस्पेंड भी कर देता है। तभी उसे लॉलॉयड सिक्स की तस्वीर भेजता है। सिक्स वहाँ से भागने की कोशिश करता है। वो अपने बंदूक के गोले से बारूद निकालकर एक बॉम्ब बना लेता है और वहाँ नीचे कुएँ में लगे एक वाटर पंप को तोड़ देता है, जिससे कि उस कुएँ में पानी तेज़ी से बहने लगता है। फिर जब लॉलॉयड उस पासपोर्ट वाले के घर आता है तो इनाम के पैसे मांगने पर लॉलॉयड उसे गोली मार देता है। दोस्तों, इसे ही कहते हैं लालच बुरी बला। फिर जब वो लॉलॉयड के आदमी उस कुएँ की दरवाजे को खोलते हैं तो वहाँ एक जोरदार ब्लास्ट होता है और फिर लॉलॉयड के आदमियों और सिक्स के बीच लड़ाई शुरू हो जाती है। सिक्स जमकर उनकी कुटाई करता है, लेकिन तभी लॉलॉयड उसके फेस पर पेपर स्प्रे मारकर उसे थोड़ा अनकॉन्शियस कर देता है, लेकिन सिक्स उसके पास से ग्रेनाइट के पिन को निकाल देता है, जिसके ब्लास्ट से बचने के लिए दोनों अलग अलग डायरेक्शन में भाग जाते हैं। बट लॉलॉयड एक बार फिर से उसे अपने गन पॉइंट पर ले लेता है, बट पीछे से एजेंट मिरिंडा लॉलॉयड पर बेहोशी का इंजेक्शन लगाकर उसे बेहोश कर देती है। लेकिन मिरिंडा सिक्स को भी अपने गन पॉइंट पर रखती है और उसे अपने साथ आने को कहती है। वो उसे अपने साथ अपने कार के पास लेकर जाती है और फिर उसे भी बेहोश करके अपने कार के डिक्की में बंद कर लेती है। अब सीन शिफ्ट होती है और हम देखते हैं कि लॉलवाइट फिट्जरॉय को अपने साथ एक आलिशान महल में लेकर जाता है, जहां सुजैन भी थी। वो उसके डोनाल्ड फिट्जरॉय के किडनैपिंग वाले हरकत पर बहुत गुस्सा थी, जिस वजह से उन दोनों में बहुत बहस हो जाती है। क्लैरी को भी उन लोगों ने उसी महल में रखा था। अब जब सिक्स को होश आती है तो मिरिंडा उसे वो ड्राइव के बारे में पूछती है। वो कहता है, मैंने उसे यूके एजेंसी चीफ मार्गरेट केहेल के पास भेज दिया है, जो कि प्राग में है। सिक्स कहता है कि उन्होंने एक एजेंट को मरवा दिया है, हो सकता है अगली बारी मेरी और फिर तुम्हारी हो। फिर वो लोग प्राग के लिए निकल जाते हैं। इधर दूसरे सीन में हम लॉलॉयड को देखते हैं। उसका एक आदमी उसे एक सीसीटीवी फुटेज दिखाता है, जिसमें वो देखते हैं कि सिक्स एक पार्सल को पोस्ट बॉक्स में डाल रहा था। उन्हें उस कुरियर ऑफ़िस से ये पता चलता है कि उसने पार्सल को प्राग भेजा है, जिसके बाद लॉलॉयड फिट्जरॉय के पास जाकर उससे पूछता है कि प्राग में कौन है। फिट्जरॉय उससे बोलते हैं, कमीने तेरी माँ है साले, जिसके बाद वो उसे खूब टॉर्चर करता है। वो उसकी उंगलियों के नाखूनों को भी निकाल देता है, लेकिन फिर भी वो उसे कुछ नहीं बताते। बट जब लॉलवाइड उसके भतीजी को टॉर्चर करने के बारे में कहता है तो वो उसे सब कुछ बता देते हैं। अब सीन शिफ्ट होता है प्राग में, जहां हम मार्गरेट केहिल को गाना सुनते हुए देखते हैं। तभी वहां मिरिंडा आ जाती है। फिर जब सिक्स मार्गरेट से काफी सारी बातें करने के बाद उस चिप के बारे में पूछता है तो पता चलता है कि सिएरा फोर को डेनी कारमाइकल के हर जुर्म का पता चल गया था।
डेनी ने बिना किसी के ऑर्डर के बहुत सारे कत्ल किए, बॉम्ब ब्लास्ट करवाए। वो ये सब खुद को गवर्नमेंट से बड़ा बनाने के लिए कर रहा था। वो कहती है कि कोई तो है जिसका कारमाइकल के सर पर हाथ है और वो उसके कामों को बढ़ावा दे रहा है। ये तीनों आपस में बात कर ही रहे थे, तभी वहाँ लॉलॉयड के कुछ लोग आकर उन पर गोलियों की बरसात कर देते हैं। सिक्स मार्गेट की जान बचाता है और फिर वो उसे एक बेसमेंट में चलने को बोलती है और फिर वो दरवाजे को बंद कर देती है। सिक्स उसे अपने साथ आने को बोलता है, लेकिन वो नहीं आती और जब लोलॉयड के आदमी उसके घर के अंदर आते हैं तो वो उस पूरी जगह को उड़ा देती है। सिक्स जब वहाँ से भागने लगता है तो पुलिस उसे पकड़ लेती है। तभी वहाँ एक रेड कलर की वैन आकर सिक्स पर गोलियाँ चलाने लगती है, लेकिन पुलिस वाले उनके बीच में आ रहे थे तो लोलॉयड पुलिस वालों को भी मारने का आदेश दे देता है। सुजैन उसे ऐसा करने से मना कर रही थी, लेकिन वो उसके बातों को मानने को तैयार ही नहीं था। फिर वो बोलता है, जो भी उसे मारेगा मैं उसे एक करोड़ का इनाम दूँगा। लॉलॉयड की पूरी आर्मी मिलकर उसके ऊपर हमला करती है, बट फिर भी वो एक हथकड़ी से बंधे आदमी को नहीं मार पाते। सिक्स वहाँ से खुद को छुड़ाकर ट्रेन में चला जाता है। लॉलॉयड के सोल्जर्स वहाँ भी उसे मारने आ जाते हैं। तभी मिरिंडा आकर सिक्स पर हमला कर रहे लोगों को बहुत ही ज़बरदस्त मज़ा चखाती है। गोलियों की बारिश के साथ साथ तोड़फोड़ भी बहुत होती है। And at the end six लॉलॉयड के सारे लोगों को मारकर पूरी की पूरी ट्रेन को क्रैश करवाकर बड़े ही आराम से जाकर मिरिंडा के साथ उसकी कार में बैठकर वहाँ से निकल जाता है। अब वापस से जब सीन शिफ्ट होती है तो हम देखते हैं कि लॉलॉयड गुस्से में आकर अपने एक तमिल फ्रेंड को सिक्स से उस लॉकेट लाने को कहता है। अब हम देखते हैं कि सिक्स क्लैरी का पता लगाने हॉस्पिटल में जाता है और उसके दिल में लगे पीस मेकर के नंबर से उसे ट्रैक कर लेता है। उसे पता लगता है कि वो क्रोएशिया में है। फिर जब वो लोग वहाँ से निकलने लगते हैं तो एविक सैन उन पर हमला कर देता है। वो दोनों एक साथ और एविक अकेला था। एविक उन दोनों को बहुत मारता है और उसे मारकर वो उसके पास से वो लॉकेट भी लेकर भाग जाता है। मिरिंडा सिक्स को वहाँ से एक घर में ले जाकर उसका इलाज करती है क्योंकि एविक ने उसे बहुत ही बुरी तरह से इंजर्ड कर दिया था। नेक्स्ट सीन में हम वापस से एविक को देखते हैं। वो लॉकेट को ले जाकर लॉलॉयड को दे देता है। फिर लॉलॉयड उस लड़की क्लैरी को मारने का सोच रहा था, जिस पर एविक उससे पूछता है कि क्या तुम लड़की को मार दोगे, जिस पर लॉलॉयड सूजन को उससे पैसे देकर भगाने को कहता है। इधर दूसरी ओर मिरिंडा और सिक्स महल में घुस चुके थे और वो वहाँ एक हेलीकॉप्टर को क्रैश करवा देते हैं। लॉलॉयड अपने आदमियों से चारों तरफ़ घेरा डालने को कहता है और एविक को देखकर कहता है कि इस कुत्ते के सामने हड्डी मत डालना। मिरिंडा उन लोगों का ध्यान भटका रही थी और इसी बीच सिक्स महल में घुसकर फिट्जरॉय और क्लेरी को अपने साथ लेकर चला जाता है। वो लोग वहाँ से जा रहे थे तो लॉलॉयड के कुछ लोग उनके ऊपर गोलियाँ चलाने लगते हैं। एक गोली फिट्जरॉय को भी लग जाती है और फिर वो सिक्स से ग्रेनाइट मांगते हैं और क्लेरी को लेकर वहाँ से निकलने को कहते हैं। क्लेरी उन्हें उस हाल में छोड़कर नहीं जाना चाहती थी, लेकिन सिक्स अपने दिल को मज़बूत करता है और उसे लेकर नीचे पानी में कूद जाता है।
और जब लोलवैट फिट्ज के करीब आता है तो वो अपने हाथ में मौजूद ग्रेनाइट को ब्लास्ट कर लेता है। इधर दूसरी ओर मिरिंडा जब महल में आती है तो अवेक उसके ऊपर हमला कर देता है और उन दोनों में खूब लड़ाई होती है। वो दोनों ऑलमोस्ट एक दूसरे को मारने ही वाले थे, लेकिन फिर अवेक मिरिंडा को छोड़ देता है और उसे वो लॉकेट भी दे देता है और कहता है कि मुझे पैसों में कोई इंटरेस्ट नहीं है, ये लोग अपने असूल के पक्के नहीं है और फिर वो वहाँ से चला जाता है। इधर लॉलॉयड अभी भी ज़िंदा था और वो भाग कर जाता है और सिक्स और क्लैरी को भागने से रोकता है। वो क्लैरी को अपने गन पॉइंट पर लेकर भागने की कोशिश करता है। वो सिक्स से कहता है कि अपनी गन फेंक दो, वरना मैं इसका भेजा उड़ा दूँगा। सिक्स अपने बंदूक को फेंक देता है, जिसके बाद वो कहता है, क्या कहते हो सिक्स, दो दो हाथ हो जाए। फिर दोनों में हैंड टू हैंड खूब लड़ाई होती है और सिक्स उसे खूब मारता है। खुद को हारता देख लॉलॉयड अपने जेब में से एक चाकू निकालकर सिक्स को मारने लगता है, लेकिन तभी सुजैन वहाँ आकर लॉलॉयड को गोली मार देती है और वो एक गोली सिक्स के पैरों में भी मारती है। वो कहती है, अगर मेरी बात मानोगे तो बच जाओगे। वो कहती है कि मैं लॉलॉयड, जिमी और तीनों एक साथ हार्वर्ड में थे और अब इन सब का इल्ज़ाम अब सिर्फ़ लॉलॉयड पर आएगा। अगर तुम चाहते हो कि वो लड़की क्लैरी ज़िंदा रहे तो तुम्हें हमारी तरफ़ से गवाही देनी होगी और इन सब का इल्ज़ाम तुम्हें लॉलॉयड के ऊपर लगाना होगा। फिर जब सुबह हो जाती है तो मिरिंडा को गिरफ़्तार कर लिया जाता है और सिक्स को इलाज के लिए भेज दिया जाता है और वो चिप अब सूजन के हाथ लग चुका था, इसीलिए वो अपने खिलाफ सारे सबूत मिटा देते हैं। मूवी के एंड में हमें दो सप्ताह के बाद का सीन दिखाया जाता है, जहां हम देखते हैं कि उन लोगों ने जहां सिक्स को रखा था वो वहां के आदमियों को मारकर वहां से भाग चुका था। और अब हम क्लैरी को देखते हैं, उसे एक नोट्स और सीडी मिलती है। उस नोट्स में तेज आवाज़ में गाना बजाने को कहा गया था। जैसे ही वो गाना प्ले करती है, सिक्स गोलियों से बाहर खड़े गार्ड्स को भूनते हुए अंदर आता है और क्लेरी को अपने साथ लेकर चला जाता है। तो दोस्तों, ये मूवी आपको कैसी लगी मुझे comment करके बता देना और जो लोग भी मेरे चैनल पर नए आए हैं यार वो इस वीडियो को लाइक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी ना भूलें। फिर मिलता हूँ किसी मजेदार से मूवी के एक्सप्लेनेशन के साथ। Thanks for good bye.